तो एक तरफ कोरोना वायरस का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है, तो वहीं Shimla से एक ऐसा मामला सामने आया जिसे देखकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। दरअसल कोरोना के चलते पूरे प्रदेश में खेलकूद प्रतियोगिताओं पर रोक लगी हुई है, लेकिन प्रदेश के शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज के पैतृक गांव में वॉलीबॉल टूर्नामेंट का आयोजन कराया गया। इस टूर्नामेंट में शिक्षा मंत्री के बेटे अनुराग भारद्वाज बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करने के लिए पहुंचे थे। ऐसे में बड़ा सवाल ये भी उठता है कि जब सत्ता से जुड़े लोग इस प्रकार नियम और कानूनों की धज्जियां उड़ाएंगे तो आम जनता के बीच किस तरह का संदेश जाएगा। और तो और socialmedia पर ये तस्वीरें जमकर वायरल भी हो रही हैं। आपको बता दें, लोगों के बीच अब ये चर्चा है कि क्या नियम और कानून महज आम लोगों के लिए हैं। आपको बता दें, आप तस्वीरों में देख सकते हैं अनुराग भारद्वाज मौजूद हैं और तमाम लोगों के साथ मौजूद हैं। न मास्क है, न सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान है। और ये भी आपको बताएं कि इस प्रतियोगिता के दौरान ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं, जो मैदान आप देख रहे हैं, यहाँ पर लगभग 300 लोगों का हुजूम इकट्ठा था, जबकि सरकार की तरफ से, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से स्ट्रिक्ट गाइडलाइन है कि 50 से ज्यादा लोग मौजूद नहीं रह सकते हैं। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अंकुश डोभाल लाइव जुड़ चुके हैं, Shimla से लाइव जुड़े हैं। अंकुश, दोपहर के इस वक्त जब आपसे बातचीत हो रही थी तो इसी तस्वीर का हमने जिक्र किया था, दर्शकों को हम लगातार दिखा रहे थे। लेकिन अब मेरा सवाल आपसे ये, और दर्शक भी मेरे ख्याल में ये जानना चाहेंगे, चूंकि ये तस्वीर लगातार वायरल हो रही है, न मास्क है न सोशल डिस्टेंसिंग है, 300 लोगों की गैदरिंग है इस दौरान, तो क्या प्रदेश सरकार की तरफ से कोई कार्रवाई सुनिश्चित हुई है?
जी बिल्कुल, जब से socialmedia पर ये तस्वीरें वायरल हुई है उसी समय से लोगों के बीच में चर्चाओं का जो माहौल है वो भी गर्म हो गया है और लगातार ये सवाल उठाया जा रहा है कि क्या जो नियम कानून है वो सिर्फ आम आदमी के लिए और साथ ही साथ विपक्ष को भी बैठे बिठाए सरकार को घेरने का मौका मिल गया।
जी।
प्रदेश सरकार में वरिष्ठ मंत्री हैं, साथ ही साथ ईमानदार छवि के नेता हैं शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज, लेकिन उनके बेटे जो हैं वो एक ऐसे कार्यक्रम में शिरकत करते हैं जिसके बाद जो तस्वीरें socialmedia पर वायरल हुई, लगातार लोगों ने उसकी जो किरकिरी की, लेकिन फिलहाल प्रदेश सरकार की ओर से कोई कार्रवाई की जो अभी बात है वो अभी तक सामने नहीं आई है। हालांकि जो शिक्षा मंत्री के बेटे हैं अनुराग भारद्वाज, उनका कहना है कि वो जो है बगीचे देखने के लिए वहां पर गए थे और उन्हें इस कार्यक्रम की जानकारी नहीं थी। लेकिन फिलहाल पूजा, जो आप कार्रवाई की बात करें, फिलहाल प्रदेश सरकार और प्रशासन की ओर से कोई कार्रवाई की बात सामने नहीं आ रही है।
जी अंकुश, लेकिन तस्वीरें साफ तौर पर बयां कर रही हैं कि किस तरीके से अनुराग भारद्वाज यहाँ पर बगीचे देख रहे हैं, न मास्क है ना सोशल डिस्टेंसिंग है। और दूसरी बात, इस पूरे मामले में दोहरा घिरे हैं क्योंकि उनका पैतृक गांव है, पैतृक गांव में आयोजन हुआ, उनको परमिशन किसने दे दी इतना बड़ा आयोजन करने की, और फिर उसके बाद उस आयोजन में वो पहुंच जाते हैं, पहुंचने के बाद इतनी बड़ी गैदरिंग होती है, सवाल उठने लाजमी है।
जी बिल्कुल, जो खेल कूद के जितने भी जो प्रतियोगिताएं हैं या फिर जिम की बात की जाए वो सभी फिलहाल अभी बंद हैं। ऐसे में किस तरह से टूर्नामेंट का आयोजन किया गया ये भी बड़ा सवाल है। हालांकि अनुराग भारद्वाज वहां पर शिक्षा, माफ कीजिएगा, अनुराग भारद्वाज वहां पर उन्होंने मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत की और उसके बाद से लगातार चर्चाओं का बाजार भी गर्म है और socialmedia पर भी जमकर किरकिरी हो रही है अनुराग भारद्वाज की कि किस तरह से वहां पर सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई गई, ना ही किसी के चेहरे पर मास्क देखा जा रहा है और साथ ही साथ जो हाथ मिलाने की बात भी है कि किस तरह से हाथ नहीं मिलाना है या फिर नमस्ते करके ही एक दूसरे का अभिनंदन करना है, उसका भी पालन कहीं पर होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। और आज जब धरना प्रदर्शन हो रहा था राजभवन के बाहर तो वहां पर भी कुलदीप सिंह राठौर जो कि कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज के बेटे को घेरा कि किस तरह से सरकार जो है दोहरे मापदंड अपनाए हुए और साथ ही साथ उन्होंने जो यज्ञ प्रदेश सरकार में महिला मोर्चा द्वारा किया गया था उसको भी आड़े हाथों लिया है।
बिल्कुल, आ, महिला मोर्चा के द्वारा यज्ञ का आपने जिक्र किया, अनुराग भारद्वाज की ये तस्वीरें सामने आ रही हैं और दूसरी तरफ मन की बात जब प्रधानमंत्री करते हैं तो कहते हैं कि अभी भाई लड़ाई को गंभीरता से लेना पड़ेगा, लेकिन जब धरातल पर हम आते हैं ग्राउंड जीरो पर और जिम्मेदार ही इस तरह की हरकत करते नजर आए तो क्या कहा जाए, आम जनता को क्या समझाएंगे आप, क्या संदेश उनके बीच में जाएगा? आप पोलिंग के जरिए बात कर रहे हैं कि प्रदेश के अंदर लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। इस लड़ाई में मुख्यमंत्री साथ की मांग करते हैं प्रदेशवासियों से, लेकिन उनके जो नुमाइंदे हैं, उनके जो मंत्री हैं, वो क्या कर रहे हैं, ये साफ नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, निश्चित तौर पर आज जो है ये तस्वीरें जब से वायरल हुई हैं तब से कहीं ना कहीं प्रदेश सरकार की किरकिरी हो रही है। इससे पहले भी जब महिला मोर्चा के द्वारा हवन कार्यक्रम कराया गया था उसमें भी विपक्ष ने आड़े हाथ तो लिया था और साथ ही उन्होंने कहा था कि वो यज्ञ के खिलाफ नहीं है, लेकिन जिस तरह से सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उस यज्ञ में उड़ाई गई और साथ ही साथ ये जो टूर्नामेंट की तस्वीरें वायरल हो रही है, यहाँ पर किस तरह से 300 लोग एकत्रित हो जाते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई जाती हैं, ना ही चेहरे पर मास्क है, किस तरह से प्रशासन और प्रशासन की नाक के नीचे कार्यक्रम किया गया और प्रशासन को इसकी भनक भी नहीं लगी या फिर भनक लगी भी तो भी कार्रवाई नहीं की, की गई। ये भी एक बड़ा सवाल है कि किस तरह से जो है वो दोहरे मापदंड अपनाए हुए हैं और जनता में जो है निश्चित तौर पर एक गलत संदेश जाता है जब सत्तासीन लोग, सत्तासीन लोगों से जुड़े लोग जब ऐसी हरकतें करते हैं, जब ऐसी घटनाओं को अंजाम देते हैं तो निश्चित तौर पर एक नकारात्मक संदेश जनता के बीच में जाता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद अंकुश हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी साझा करने के लिए। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिए। अंकुश डोभाल हमारे संवाददाता जुड़े, जिन्होंने ग्राउंड जीरो की तस्वीर पर जानकारी आपके साथ साझा करी है और ये भी बताया कि किस तरीके से सत्ता पक्ष चुप्पी साधे हुए है और फिलहाल कितनी भी लीपापोती कर ली जाए इन तस्वीरों को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता है।